प्रित्वी के उपर किसी परिंदे की तरह उड़ना और फिर सुरक्षित तरीके से जमीन पर लेंडिंग चंगेज कोचाक के लिए ये कामकाजी दिन का बढ़िया समापन है तुर्की में रहने वाले कोचाक के दिन की शुरुवात दूसरे लोगों की तरह ही होती है कौफी का आखरी सिप लेकर वो निकल जाते हैं इसके बाद उनका रूटीन काफी अलग हो जाता है जैसे कि उनका ओफिस बारे सु मीटर की उचाई पर है तुर्की के दक्षनी तटपर, बाबा दाग परवत पर वहां केबल कार से जाना पड़ता है इस तरह की उचाई पर जाकर हमेशा कोचाक रुमान्चित हो जाते हैं कोचाक को चुनोतियां पसंद है जब वो तुर्क सेना में पैरा ट्रूपर के तौर पर काम करते थे तो उन्होंने बेस जंपिंग सीखी विंग सूट के साथ और उसके बिना भी वो तुर्की के उन्चंद लोगों में शामिल है जिन्होंने इस बेहद चुनोति पूर्ण खेल में महारत हासिल की है कोचाक काम पर पहुँचते हैं वो बाबा दाग केबल कार के मैनेजर हैं अपनी डेस्क के पास वो अपना विंग सूट लटका देते हैं फिर उनके दिन भर के काम का इस मुश्किल खेल से ज्यादा लेना देना नहीं होता उनका काम है केबल कार के टेकनिकल सिस्टम के निगरानी करना साथ ही वो पैनोरामा रेस्त्राँ और नजारा देखने के लिए बने प्लेट फॉर्म पर भी नजर रखते हैं आठ घंटे काम करने के बाद अब बारी आती है घर जाने की हर दिन उन्हें इस पल का इंतजार होता है वो अपना विंग सूट पहनते हैं विंग सूट इस तरह बना है कि ये हवा में स्थिर रहने में मदद करता है खास ट्रेनिंग और अभ्यास के बाद ही आप इसके जरीए उड़ पाते हैं फिर कोचाक अपनी बाहों को फैलाते हैं और 180 किलोमीटर प्रती घंटा की रफ्तार से घर की तरफ निकल जाते हैं उनका घर तुरकी के सबसे सुन्दर बीचों में से एक ओलू डेनीज के पास है सुरक्षित लेंडिंग के लिए कोचाक को बस अपना पैराशूट खोलना है और वो घर पहुंच जाते हैं सिर्फ चार मिनट में जबकि केबल कार से 40 मिनट लगते हैं आखरी काम है उसे तह लगा कर बैग में रखना विंग सूट से उड़ने वाले ज्यादातर लोगों के लिए ये दुरलभ अनुभव है लेकिन कोचाक के लिए घर जाने का फटा फट तरीका